हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपने किचन में बनाएंगे दही भल्ले यानी दही बड़े की रेसिपी, जो बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीके से एकदम फ्लफी एकदम सॉफ्ट जो है दही बड़े हमारे बन के रेडी होंगे। बहुत ही सीक्रेट तरीके से हम इसको बनाएंगे और जो है कि ना इसको बनाने की विधि भी बहुत आसान है। तो बिना बेकिंग पाउडर, बिना सोडा, बिना इनो के हम इसको बना के रेडी करेंगे। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my YouTube channel. सबसे पहले हमें उड़द की दाल लेनी है, इसको हमें भिगा के रख देना है 5 से 6 घंटे के लिए। और इस तरह से हम चेक कर लेंगे कि ये खिल गया है कि नहीं अच्छी तरह से। तो यहाँ पे हमने उड़द की दाल को भिगा के रख दिया था। उड़द की दाल हमारी बहुत अच्छे से खिल गई है। तो अभी इसे हमें एक मिक्सर जार में डाल के हमें इसको एकदम पीस लेना है। पीसते समय सबसे ज़्यादा हमें ध्यान इस बात की रखनी है कि हमें जो है इसको खूब अच्छी तरह से पीसना है। मिक्सर जार को क्या होता है, जैसे मिक्सर ग्राइंडर को हम ऑन ऑफ करके इसको पीसेंगे, फिर इसको उंगलियों पे इस तरह से चेक करेंगे तो देखेंगे तो इसमें ज़रा सा भी दरदरापन नहीं होगा। और इसे हमें खूब मतलब कि थोड़े टाइम तक इसको पीसना है, जिससे ये एकदम हवा की तरह हो जाता है, एकदम फ्लफी बन के रेडी हो जाता है। तो ये देखिए एकदम स्मूथ जो है हमने यहाँ पे बैटर बना के रेडी कर लिया है। मैंने क्या किया है, लास्ट में यहाँ पे ना जो लास्ट वाला जो बैच था पीसने का, उसमें हमने 2-3 हरी मिर्च, अदरक, लहसुन थोड़े से डाल के उसको पीस लिया। इससे क्या होता है ना, दही बड़े का टेस्ट थोड़ा और भी अच्छा आता है। तो अब हमने सारे बैटर को एक बर्तन में निकाल लिया है। अब बैटर को हम खूब अच्छी तरह से मिक्स लेंगे ताकि लहसुन, अदरक और हरी मिर्च सारे बैटर में खूब अच्छी तरह से मिक्स जाए। अब इसे चेक करने के लिए कि बैटर हमारा तैयार है कि नहीं, इसलिए हम एक कटोरी में लेंगे पानी और उसमें थोड़ा सा हम बैटर डालेंगे इस तरह से, तो बैटर अपने आप ऊपर एकदम आ जाएगा, यानी बैटर हमारा एकदम रेडी है। अब हमें कढ़ाई में रखना है तेल। तेल हमारा खूब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो उसमें हम तेल को क्या करेंगे ना, लो एकदम फ्लेम पे कर देंगे और उसमें अब अपने हिसाब से छोटे बड़े पीसेस करके इस तरह से हम डालेंगे। और जैसे हम तेल में डालेंगे ना, वैसे एक एक बड़े जो है जैसे कढ़ाई के तले में जाके लगेंगे तुरंत तो वापस ऊपर आ जाएंगे। तो ये देखिए आप यहाँ पे देख लीजिए क्योंकि इस तरह से बड़े हमारे खिल के सारे ऊपर आ जा रहे हैं और एकदम गोल शेप में बन के यहाँ पे रेडी हो रहे हैं। तो हमें इसको जो है ना मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे और हल्का सा ब्राउन करेंगे, क्योंकि हमने वड़े में कुछ भी नहीं डाल रखा है, ना हल्दी ना कलर। तो वड़ा हमारा पहले से एकदम वाइट है, तो इसको हम थोड़ा सा हल्का ब्राउन करेंगे कुछ इस तरह से। अब इसी तरह से हम जितने भी वड़े हैं ना उसको हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने दूसरा बैच भी डाल दिया है। ये देखिए एकदम वाइट वाइट बड़े हमारे यहाँ पे फ्राई हो रहे हैं। तो सारे बड़ों को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। बड़े हमारे जो है बहुत ही सॉफ्ट बनके रेडी हो रहे हैं।
तो ये देखिए बड़े कितने अच्छे लग रहे हैं, एकदम खिले खिले गोल आकार में एकदम बन के रेडी हुए। तो हमने दूसरे बैच वाले बड़े को भी अब यहाँ पे फ्राई कर लिया है, इसका भी बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। अब इसे भी हमें क्या करना है, एक छन्नी और छन्नी वाले बर्तन में हम इसके निकाल के रखेंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है तो वो निकल जाए। तो दूसरा बैच भी हमारा यहाँ पे फ्राई हो गया है। अब हमें इसको चलना है आगे की तैयारी करने के लिए। अब हमने यहाँ पे रख दिया था पहले से ही एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए। तो पानी हमने एकदम हल्का, मतलब कि गुनगुना पानी करना है, एकदम गर्म नहीं करना, हल्का करना है। अब उसे हमें एक बड़े बर्तन में डाल देना है और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच के करीब हींग। हींग जो है ज़्यादा भी नहीं डालना, आधा चम्मच डाल देना। अब हींग को हम पानी में खूब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे कि हींग जो है पूरे पानी में घुल जाए। अब इसमें हमने जो बड़े फ्राई करके रखे हैं ना, उसे हम इसमें डाल देंगे और इसको भी हम अच्छी तरह से चम्मच से थोड़ा सा चला देंगे ताकि बड़े जो है ना हमारे चारों तरफ से पानी में मिल जाए कुछ इस तरह से। तो ये देखिए बड़े जो जैसे हम डाले ये पानी में खूब अच्छी तरह से खिलने लगा है। वड़ा तो हमारा पहले से ही सॉफ्ट है, लेकिन पानी में डाल देते हैं, इससे क्या होता है थोड़ा सा वड़ा जो है ना और सॉफ्ट हो जाता है। फिर अब इसे हमें क्या करना है, हाथों पे कुछ इस तरह से करते हुए इसको गोल शेप में ही हम इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी और एक्स्ट्रा ऑयल है ना उसको हम दबा दबा के इस तरह से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने जितने भी बड़े पानी में डाल के रखे थे ना सारे बड़ों को जो हाथों पे इस तरह से गोल शेप में ही करते हुए, इतना भी तेज़ नहीं दबाना है कि ये जो एकदम से टूट ही जाए। आराम आराम से हम इसको दबा के इसमें से सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। और बाकी के जो लास्ट वाले बैच के जो बचे हुए थे ना बड़े, मैंने उसको भी यहाँ पे फ्राई कर लिया। मैंने आपको पहले नहीं दिखाया था तोड़ के, तो यहाँ पे मैं आपको तोड़ के एक वड़ा दिखाती हूँ कि वड़ा जो है हमारा कितना अच्छी तरह से जालीदार खिला हुआ है। एकदम जो है ना एकदम जालीदार वड़ा बन के, अगर हम इसको पानी में ना डाल के इसको डायरेक्ट हम दही में भी डाल के खाएंगे ना तो भी बहुत टेस्टी बनेगा। तो अभी इस वाले बैच को भी मैं क्या करूँगी, पानी में इस तरह से डाल दूँगी और इसको भी मैं पानी में से निचोड़ के निकाल लूँगी कुछ इस तरह से ही। तो ये देखिए, अब चलिए हम इसको आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे अब हमने ले लिया है दही। दही को हमने घर पे ही जमा लिया था। दही एकदम फ्रेश दही है, ना खट्टी है ना मीठी है। आप यहाँ पे नॉर्मल दही का ही यूज करिए। दही को हमने फ्रिज में रख दिया था तो दही हमारी खूब अच्छी तरह से ठंडी हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे 4 चम्मच के करीब चीनी। चीनी हमें ज़्यादा भी नहीं डालना है, 4 चम्मच ही हम डालेंगे। ये करीब 3 पाव के करीब मैंने यहाँ पे दही लिया है, तो इसमें मैंने 4 चम्मच दही डाल दिया। अब इसमें दही को भी मैं खूब अच्छी तरह से यहाँ पे घोल के इसको मिक्स करूँगी ताकि इसमें सारी चीनियाँ खूब अच्छी तरह से घुल जाए और दही और चीनी एकदम मिक्स हो जाए। तो ये देखिए हमने दही को भी खूब अच्छी तरह से घोल लिया। दही डालने से क्या होता है ना, थोड़ा सा हमारे जो है दही बड़े का टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो जाता है, थोड़ा मतलब तीखा मीठा अच्छा सा आता है। यहाँ पे बैटर थोड़ा हमारा ठीक है, तो अभी यहाँ पे हम डाल देंगे आधा कप के करीब दूध। दूध डाल के भी हम खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे अब हम देखेंगे बैटर हमारा एकदम परफेक्ट हो है। इसको एक बार इस तरह से चेक कर लेंगे, क्योंकि बड़े डालने के बाद ना दही थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है, तो इसलिए हमें थोड़ा सा बैटर को जो है ना पतला ही रखना है। अब इसमें हम जो हमने पानी में से बड़े निकाल के रखने हैं, जितने एक बार में सर्व करने हैं उतने ही डालिए। सारे बड़े जो है एक बार में ही हमें दही में नहीं डालना है, थोड़े थोड़े करके डालना है, नहीं तो क्या होगा ना, बड़े जो है पूरी दही को अंदर ले लेंगे, मतलब कि सोख लेंगे और जो है कि दही एकदम सूखी हो जाएगी। तो अब इसे हमें मिक्स करके 1 से 2 मिनट के लिए ही इसमें हमें रख देना है। फिर उसके बाद हम इसको सर्व कर लेंगे। तो इसे हमें भिगाए हुए 2 मिनट हो गया है। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। अब हमने ले लिया है यहाँ पे एक प्लेट, उसमें हम बड़े को डालेंगे। दही का हमारा जो है ना ठीक एकदम बहुत ही अच्छा है, ना पतला है ना तो गाढ़ा है। अब हम एक बार में जितने प्लेट में आ रहे हैं बड़े उतने हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए एकदम वाइट वाइट एकदम खिले खिले एकदम सॉफ्ट जो है हमारे बड़े फ्राई हो गए, यहाँ पे रेडी हो गए। अब इसके ऊपर से हम डाल देंगे थोड़े से जीरा, जिसको हमने भून के कूट के रख लिया था। उसके बाद हम इस पर डाल देंगे थोड़े से चाट मसाले, थोड़ा सा डालेंगे ब्लैक सॉल्ट। आप यहाँ पे वाइट सॉल्ट भी डाल सकते हैं। मैंने पहले ही दही में थोड़ा सा आधा चम्मच वाइट सॉल्ट डाल दिया था। उसके बाद मैं इस पर डाल दूंगी लाल मिर्च पाउडर। आप यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं अगर आपको तीखा कम पसंद है तो। फिर उसके बाद हम इस पर डाल देंगे हरी चटनी। तो देखने में लग रहा है ना एकदम कलरफुल दही बड़े। हरी चटनी डालने के बाद हमारे पास क्या था ना कि कुछ थोड़े से थोड़े से अनार थे, तो मैंने उसको भी छील लिया है। इस तरह से हम इस पर थोड़े से अनार के दाने डाल देंगे। उससे क्या होगा कि नहीं, ये एकदम कलरफुल और एकदम जैसे हम लोग मार्केट में खाते हैं ना, रेस्टोरेंट में दही बड़े खाते हैं ना, एकदम उसी तरह से एकदम लगेगा। तो दही बड़े हमारे यहाँ पे बन के हो गए हैं रेडी। आप इसको मैं अब चम्मच से उठा के भी दिखा रही हूँ, इसको एक पीस कट के करके भी दिखा रही हूँ। यहाँ पे इसकी जाली को देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बड़े हमारे कितने खिले खिले बने हुए हैं। तो अगर आपको हमारी ये दही बड़े की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो बहुत बहुत अपना प्यार हमें दीजिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करिए, अगर हो सके तो आप इसे शेयर भी करिए। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि अच्छी से अच्छी वीडियो आप लोगों के सामने ला सकूँ, तो थोड़ा सा आप लोग भी हमारा साथ दीजिए कि आप हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर चैनल पे नए हैं तो आप भी इस रेसिपी को आप बनाकर अपने पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करके भी खाइए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा thank you.